Hello guys, I hope कि आप सभी लोग अपनी life enjoy कर रहे हो, just like me आप लोगोंने मेरे last video को काफी जाधा support और प्यार किया था and I hope कि आप आगे चल के भी इसी तरह से मुझे support करें वैसे हमारा आज का topic भी last वाले topic से काफी जाधा similar है so let's start कभी आपने अपने face को mirror में देखा और सोचा ही होगा कि there is some kind of imperfection मैं भी अपने आपको mirror में देखके यह सोचता था कि मुझे perfection चाहिए तो मैंने कुछ steps follow किये जिसके results आप देख सकते हो guys यह video start करने से पहले मैं आपको यह बता दू कि कोई भी cream या medicine जिसके ओपर लिखा हो for external use only वैसी कोई cream आपको कभी वो desired result नहीं देगी जो आप हमेशा से चाहते हो for a long term long term के लिए आपको कभी वो desired result मिलेगा जो से so just follow mother nature and introduce some discipline in your timetable first one is drink plenty of water yes I know कि आप सोच रहे होंगे कि मैं तो काफी पानी पीता हूँ हमेशा मैं तो सबसे जादा पानी पीता हूँ but I'm sure I can bet you that आप अपना पेड भनने जितना पानी ज़रूर पी रहोंगे लेकिन अपनी body की capacity के हिसाब से बिलकुल नहीं पी रहोंगे तभी आप ये video भी देख रहे होंगा I guess चलिए मैं आपको एक टार्गेट दिता हूँ आप बारा ग्लास पानी एक दिन में पीजिए और अगले एक महिने से रिजल्ट देखिए second step eat foods which are rich in antioxidants वैसे जो लोग antioxidants वर्ट इस वर्ट से जो लोग familiar नहीं है उनको मैं बता दूं कि antioxidants आपकी body को recover करते हैं और decay होने से भी बचाते हैं तो जो food antioxidant के लिए बहुत जादा मशूर है या जिसमें कूट कूट के भरा है वो है green tea, onions, garlic, pumpkin and red wine, yeah red wine, I mean it red wine, step number three, guys जितने जाद आप colorful vegetables खा सकते हैं उतना जादा आप खाईए, अरे खाईए ना, अब इसके benefits में आपको बता दूं कि सबजीयों को जो color मिलता है वो उनके अंदर present vitamins and minerals के वज़े से मिलता है, जो हमारी skin के लिए भी बहुत जादा ज़रूर है, so eat a lot of colorful and healthy vegetables and shine bright like a diamond, step number four, अब जो मैं आपको बताने जारो, यह बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ध्यान से सुनना क्योंकि जितना ज़्यादा पानी पिलो, जितना चाहे ज़्यादा आप हरी सबजीया खालो या कुछ भी कर लो, आपको results तब तक नहीं देखेगा, जब तक आप उस सूरत से अपनी दोस्ती थोड़ी कम नहीं कर लगते है, हाँ सुबा की धूप बहुत ज़रूरी है, वो आप थोड़ी बहुत ले जीजिए, क्योंकि उसमें आपको विटमिन D मिलता है, लेकिन अगर आप धुपैर की धूप लेता हो, तो उसमें आपको compliment में शीक मिलेगा, हाँ हाँ I know कि आप लोगो काम से बाहर जाना पड़ता है, धूप में भी घुमना पड़ता है, तो उसके लिए इस दुनिया में संस्क्रीन नाम की चीज एक इंवेंट की गई है, तो आप प्लीज वो लगाओ ना यार बाहर निकलने से पहले, थैप नमबर फाइ तो गाइस जैसे कि बहुत लोग गोरा होना चाहते हैं और जिसके लिए वह बहुत सारी अजीब अजीब तरकिभ यूज़ करते हैं जैसे कि Google सश्च करना या फिर क्रीम यूज़ करना बहुत सारी या फिर रोज रोज जब देखो नही नहीं अलव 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 तरह क के फेस वाश लेकर आ जाते हैं तो गाइज उन्हें मैं साइंटिफिकली बता दू कि इन सारी चीजों का अवाइट करके अगर आप विटमिन सी पर अगर भरोसा करें क्योंकि आपको पता होगा तो विटमिन सी बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट रोल प्ले करता है आपको गोरा होने के लिए आपकी स्किन के लिए वह बहुत ज़्यादा ज़रूर यह तो आपको ज्यादा से ज्यादा वो चीज़े खानी और पीनी चीज इसमें विटमिन सी बहुत ज़्यादा भरपूर हो जैसे की ब्रुकली, स्प्राउट्स, टोमाटोज, ग्वावा, कीवी और संत्रा तो गाइस ये वीडियो आपको कैसे लगी वो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है और अगले वीडियो के टॉपिक के लिए भी आपको कमेंट सेक्शन में ही अपने सजेशन्स डॉप करने तब तक के लिए बाय